चलिए बच्चों, एक बार फिर से आपके सामने मैं संतोष श्रीवास्तव प्रेजेंट हूँ और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट के साथ, जिसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं, जो TET के लेवल पे, super TET के लेवल पे, RO ARO के लेवल पे आपको मिलेंगे। आप देख रहे होंगे जैसा यहाँ लिखा है most important vocabulary and sentence fillers. 50 questions क्या हैं आपके वोकैब पे आधारित हैं और 10 क्वेश्चंस जो हैं, 10 क्वेश्चंस जो हैं वो आपके sentence fillers के हैं, वही क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम से में आए हैं और वही वर्ड्स जो आपके एग्जाम के लिए मस्ट है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन और देखते हैं कौन से क्वेश्चंस हमारे सामने। ये सबसे पहले जो सेगमेंट हमारे सामने है वो इडियम्स एंड फ्रेजेस का है। पहला क्वेश्चन है आपका एट द इलेवेंथ आवर। क्या क्वेश्चन है? एट द इलेवेंथ आवर। तो क्या हो सकता है यहाँ पे? क्या इन द बिगनिंग होगा या एट द लास्ट मोमेंट होगा या इन द मिडिल होगा या आफ्टर सम टाइम होगा? हम जानते हैं जब हम कोई कार्य एट द इलेवेंथ आवर करते हैं तो फिर वो हम लास्ट मोमेंट पे करते हैं। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा, at the eleventh hour, at the last moment. Next question हमारे सामने है a Herculean task. A Herculean task समझते होंगे सारे बच्चे। हरक्यूलिस के ऊपर पड़ा और हरक्यूलिस एक बहुत ही महान योद्धा था जो परिश्रम करता था और टास्क मीन्स होता है कार्य। तो अगर कोई कार्य हरक्यूलियन टास्क है, मीन्स कैसा टास्क होगा? एक बहुत ही कठिन टास्क, बहुत ही कठिन कार्य जिसमें बहुत अधिक एफर्ट की, परिश्रम की आवश्यकता पड़ती है। कोई पूछे अ हरक्यूलियन टास्क क्या होता है? कई अ वेरी डिफिकल्ट टास्क जो होता है वो हरक्यूलियन टास्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एन ओपन बुक। क्या ऑप्शन लेना चाहेंगे? एन ओपन बुक जो है वो सेक्रेटिव होता है या स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है या हिडन होता है या नॉट एक्सप्रेसिव होता है। तो अगर कोई ओपन बुक है ना तो वो बिल्कुल खुली किताब है, अर्थात वो कोई सीक्रेट नहीं रखता है, वो कुछ हाइड नहीं करता है, वो नॉट एक्सप्रेसिव नहीं, वो तो एक्सप्रेस करता है, यानी वो क्या है? स्ट्रेट फॉरवर्ड है। स्ट्रेट फॉरवर्ड मतलब जो बिल्कुल खुली किताब, अर्थात कोई भी चीज जो छिपाता ना हो वो आपका स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, ओपन बुक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अ रेड लेटर डे। क्या होगा? एन इंपॉर्टेंट डे या एन अनइम्पॉर्टेंट डे या अ वेरी जॉयफुल डे या अ वेरी सैड डे। आप जब अपने कैलेंडर पे, कैलेंडर में आप किसी तारीख को रेड करते हैं तो कौन सी तारीख को रेड करते हैं आप? ध्यान है ना, आप उस तारीख को रेड करते हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अ रेड लेटर डे क्या हो जाएगा? An important day.
अ वाइट एलिफेंट, एक सफेद हाथी आपने खरीद के लाई है, वो कैसी है? व्हाइट एलिफेंट क्या है? वेरी कॉस्टली एंड यूजफुल है, या very costly but of no use है, या वेरी प्रॉफिटेबल है, या वेरी कॉस्टली एंड ब्यूटीफुल है। तो व्हाइट एलिफेंट कॉस्टली हो सकती है बच्चों, बहुत कॉस्टली हो गई, लेकिन जनरली वो आपके किसी काम की नहीं रहेगी, है ना? जनरली वो आपके किसी काम की नहीं रहेगी। तो कोई भी चीज, जैसे आपने ऑडी कार खरीदा या बीएमडब्ल्यू आपने खरीदा, लेकिन आप उसका प्रॉपर यूज नहीं कर सकते हैं, तो वो आपके लिए एक व्हाइट एलिफेंट है, यानी वो क्या है, बहुत कॉस्टली है लेकिन आपके किसी काम की नहीं है। तो white elephant very costly but of no use. A bone of contention, a bone of contention, कहीं भी अगर कंटेंशन लगाए, कंटेंशन मीन्स होती है कलह। क्या होती है कंटेंशन मीन्स? कलह। तो अगर आप देखेंगे कुत्ते जो होते हैं एक हड्डी को लेकर के क्या करते हैं, आपस में झगड़ जाते हैं। तो आप कह सकते हैं जैसे जो बोन ऑफ कंटेंशन है वो झगड़े की जड़ है। तो कॉज ऑफ हैप्पीनेस तो होगा नहीं, कॉज ऑफ प्रॉस्पेरिटी तो होगा नहीं, वो कॉज ऑफ पीस तो होगा नहीं, क्या हो जाएगा? Cause of quarrel. अब बोन ऑफ कंटेंशन यानी कॉज ऑफ क्वारल, याद हो जाएगा, झगड़े की जड़, a bone of contention. Next आपका है at one's wits end. Wits means बुद्धि होती है, क्या होती है? बुद्धि। तो क्या हो जाएगा? टू बी हैप्पी या टू बी सैड या टू बी क्लियर या टू बी पजल्ड। तो अगर किसी की बुद्धि जो है वो काम करना बंद कर दे रही है तो आप समझ सकते हैं वो क्या हो जाएगा, पशुपेश में पड़ जाएगा, मीन्स वो पजल्ड हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? टू बी पजल्ड हो जाएगा। तो at one's wits end to be puzzled यानी परेशान होना, क्या हो जाएगा? परेशान होना हो जाएगा। This is. Next है अ मैन ऑफ लेटर्स। ये सारे वो क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए स्पेशली TET super TET वगैरह में RO ARO में जरूर पूछे जा सकते हैं बच्चों। तो आप इन्हें अगर तैयार कर लेंगे निश्चित ही काम आएगा। जिन बच्चों ने अब तक सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को, वो सब्सक्राइब भी कर लिया। तो अ मैन ऑफ लेटर्स, तो लेटर्स मीन्स केवल अक्षर नहीं होते बच्चों, जिनको अक्षरों का ज्ञान होता है ना, उन्हें वास्तव में किस चीज का ज्ञान होता है? विद्या का ज्ञान होता है। तो अ मैन ऑफ लेटर्स, जिसके पास विद्या है वो क्या है? वो हर हाल में क्या होगा? एक वाइस पर्सन होगा। तो a man of letters means a wise person. Next है एट सिक्सेस एंड सेवेंस, तो क्या होना चाहिए? ऑर्गेनाइज्ड होगा या स्कैटर्ड होगा या पुट केयरफुली होगा या वेरी एक्सपेंसिव होगा। तो अगर आप अपने कमरे में किताबों को इधर उधर सिक्सेस और सेवेंस के क्रम में रखते हैं ना, तो वो किताबें इधर उधर बिखरी होती हैं। क्या होती हैं वो? इधर उधर बिखरी होती हैं, यानी वो कहीं न कहीं इन डिसऑर्डर होती हैं, यानी आर्डर में नहीं होती हैं, तो क्या हो जाएगा? स्कैटर्ड। तो स्कैटर्ड में समझते होंगे, स्कैटर्ड मीन्स बिखरा हुआ। क्या होता है? बिखरा हुआ। तो एट सिक्सेस एंड सेवेंस बिखरा हुआ या in disorder. At an arm's length, आप अपने दुश्मन को हमेशा एक फुट की दूरी पे रखते हैं। क्यों? क्योंकि आप उससे बचना चाहते हैं। तो एट एन आर्म्स लेंथ क्या हो जाएगा? एट अ सेफ डिस्टेंस या एट एन अनसेफ डिस्टेंस या वेरी फार बहुत दूर या वेरी लॉन्ग, क्या होगा? तो मैंने क्या कहा, आप अपने दुश्मन को हमेशा कुछ दूरी पे रखते हैं ताकि आप उससे सेफ रहें। तो क्या हो जाएगा? एट अ सेफ डिस्टेंस। तो at an arm's length, at a safe distance, कुछ दूरी पर। नेक्स्ट आपका है add fuel to the fire, क्या हो जाएगा? To make a matter worse या टू मेक थिंग्स ऑर्गेनाइज्ड या टू मेक वन हैप्पी या टू मेक वन लॉफ। अगर आप फायर में फ्यूल डालते हैं, ऐड करते हैं, तो फायर और क्या होगी? भड़केगी। तो अगर आप किसी व्यक्ति को और क्रोधित करते हैं तो आदमी क्या होगा? गुस्सा होगा, क्रोधित होगा और मामला और अधिक क्या हो जाएगा? वर्ष हो जाएगा, है ना। तो add fuel to the fire means आग में घी का काम करना, to make a matter worse हो जाएगा। थोड़ा सा स्पीड में ले रहा हूं क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है और तैयारी ज्यादा करनी है, तो मैं एक एक दो दो पार्ट्स में बांट दूंगा ताकि आप बेहतर तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है a close shave. A close shave क्या होता है? अ नैरो स्केप होता है या अ क्लोज पार्टनर होता है या क्लोज्ड शॉप होती है या क्लोज्ड फाइल होती है, क्या होती है? जब आप एक क्लोज शेप को फेस करते हैं ना, तो आप बाल बाल बचते हैं। क्या होता है? बाल बाल बचते हैं बच्चों आप, यानी बाल बाल बचना। तो आप जानते होंगे अ क्लोज शेप का क्या हो जाएगा? अ नैरो एस्केप हो जाएगा, याद हो जाएगा। अ क्लोज शेप मतलब अ नैरो एस्केप। नेक्स्ट है अ क्लोज फिस्टेड पर्सन, क्या हो जाएगा इसका? एक्स्ट्रावेगेंट होता है क्लोज फिस्टेड पर्सन, या चर्लिस यानी बेवकूफ होता है, माइजरली कंजूस होता है, प्रॉस्पेरस समृद्ध होता है। एक्स्ट्रावेगेंट समझते हैं जो खर्चीला होता है। तो क्या हो जाएगा? जो आदमी अपनी मुट्ठियों को क्या रखता है? हमेशा बंद रखता है। जो आदमी अपनी मुट्ठियों को हमेशा बंद रखता है यानी वो कुछ खर्च नहीं करना चाहता, तो क्या होगा? वो माइजरली हो जाएगा। माइजरली मीन्स क्या होता है? कंजूस, फ्रूगल, यानी जो कम खर्च करना चाहता है, बिल्कुल भी खर्च न करना चाहता हो। एन आर्म चेयर जॉब, ईश्वर करे आपको ऐसी जॉब मिले, लेकिन इसमें आपको कभी इंटरेस्ट नहीं आएगा, जिसे ईमानदारी कहते हैं वो नहीं रहेगी।
तो एन आर्म चेयर जॉब क्या रहेगा? अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड जॉब या अ वेरी डिफिकल्ट जॉब या एन ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट या with good income and a comfortable job. समझ सकते हैं। अगर वो आर्म चेयर जॉब है, इसका मतलब एक ऐसी जॉब है जिसपे आप आराम से हत्थे पर कुर्सी रख करके आप बैठते हो। मीन्स कैसी जॉब है? बड़ी जॉब जिसमें आपको अच्छी इनकम मिलती है और आपके लिए क्या है वो आरामदायक है। याद जाएगा an arm chair job means आराम की नौकरी जिसमें तनख्वाह भी आपको क्या मिलती हो, अच्छे मिलते हो। एप्पल ऑफ डिस्कार्ड अभी आपने पीछे पढ़ा था एक तरह से यही वाला, लेकिन दोबारा मैंने दिया क्योंकि इंपॉर्टेंट है इसलिए, और मैं चाहता हूँ सारी इंपॉर्टेंट जो इडियम्स वन वर्ड्स वगैरह हैं, सरनेम्स वगैरह हैं आपके लिए जरूरी हैं, वो जरूर आपको दिए जाए। तो एप्पल ऑफ डिस्कार्ड का क्या हो जाएगा? Apple of discord means cause of quarrel होगा, या कॉज ऑफ पीस होगा, या कॉज ऑफ प्रॉस्पेरिटी होगा, या कॉज ऑफ पॉवर्टी होगा। तो एप्पल ऑफ डिस्कार्ड भी वही होता है जो ये होता है बच्चों, अब बोन ऑफ कंटेंशन। याद आ गया आपको? बोन ऑफ कंटेंशन यानी जो झगड़े की जड़ है, जो झगड़े की जड़ है वो एप्पल ऑफ डिस्कार्ड है या अ बोन ऑफ कंटेंशन है। तो क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। लेकिन एप्पल ऑफ वंश आई, आप अपनी मम्मी के लिए क्या होते हैं? उनकी आंखों के तारे होते हैं, यानी उनके लिए क्या होते हैं? आप बहुत ही प्रिय होते हैं। तो समझ सकते हैं एप्पल ऑफ वंश आई, आंखों का तारा होना यानी वेरी डियर या वेरी लवेबल होना, ठीक है। डैगर्स ड्रॉन क्या हो जाएगा इसका? टू हैव फ्रेंडशिप या टू हैव एनिमिटी या to draw things very easily या टू हैव फिनिश्ड। आप समझ सकते हैं बच्चों, अगर आप अपनी खंजरें, अपनी तलवारें एक दूसरे पर खींचे रहते हैं तो इसका मतलब आपके बीच में क्या है? दोस्ती तो नहीं होगी। अगर कोई एक दूसरे पर तलवार ताने हुए है तो दोस्ती तो नहीं होगी। क्या हो जाएगा? टू हैव एनिमिटी यानी शत्रुता होना। बैड ब्लड है ना, बैड ब्लड याद कर लेंगे क्या हो जाएगा? क्या फ्रेंडशिप होगा या लॉयल्टी होगा, वफादारी, या एनिमिटी होगा, दुश्मनी, या टॉलरेंस होगा, सहनशीलता। क्या होता है टॉलरेंस मीन्स? सहनशीलता, या एक वर्ड और आप जानते होंगे शायद, सहिष्णुता, ठीक है। तो बैड ब्लड का क्या होता है? बैड ब्लड मीन्स होता ही है दुश्मनी। क्या होती है bad blood means? Bad blood means दुश्मनी। तो क्या हो जाएगा? एनिमिटी हो जाएगा, बैड ब्लड का एनिमिटी। बैग एंड बैगेज क्या हो जाएगा इसका? बैग एंड बैगेज का with one's friends, with one's relatives, with all belongings या विद ऑल बुक्स। देखिए एग्जाम में ना आपको कॉमन एरर में कभी कभी बैग एंड बैगेज के साथ क्या जोड़ के देता है? विद। तो याद रखिएगा बैग एंड बैगेज के साथ कभी भी विद का प्रयोग नहीं होता है।
तो बैग एंड बैगेज क्या होता है? जब आप कोई गाँव वगैरह छोड़ रहे हैं, शहर छोड़ रहे हैं और पूरी तरह से हर चीज लेकर के जा रहे हैं अपनी, तो आप बैग एंड बैगेज छोड़ रहे हैं। बैग एंड बैगेज का मतलब होता है शुद्ध रूप में कंप्लीटली। क्या होता है बच्चों? कंप्लीटली, यानी पूरी तरह से। तो क्या हो जाएगा बैग एंड बैगेज का? विद ऑल बिलोंगिंग्स हो जाएगा। नेक्स्ट है born with a silver spoon. आप समझ सकते हैं शायद अपने से भी, born in a rich family होगा, born in a poor family होगा, born in a very famous family होगा, या born in a very low family होगा। तो अगर कोई जन्म लेते ही जिसको चांदी का चम्मच हासिल हो रहा, नसीब हो रहा है, तो वो कैसा व्यक्ति होगा? निश्चित उसने एक रिच फैमिली में जन्म लिया होगा। तो born with a silver spoon means born in a rich family. तो ये 20 मैंने आपको सेगमेंट वन में आपको इडियम्स दिए हैं और ये देखिए अब आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपके सामने। पहला है a cure of all diseases. समझते होंगे आप, जो सभी बीमारियों के लिए इलाज का काम करे, यानी जो एक तरह से सर्व रोग हरण का काम करे, वो क्या हो सकता है? वो एमनेशिया नहीं होगा, वो इंसोम्निया नहीं होगा, वो पेनेशिया नहीं होगा, वो अकेशिया नहीं होगा। क्या होगा इन चारों में से? पता है आपको? वो क्या हो जाएगा? पेनेशिया। क्या हो जाएगा? पेनेशिया। एमनेसिया क्या होता है? याद कर लें, आगे मिलेगा आपको। एमनेशिया होता है आपके भूलने की बीमारी। क्या होती है बच्चों? भूलने की जो बीमारी होती है वो आपकी एमनेशिया होती है। इंसोम्निया क्या होती है? अनिद्रा की बीमारी। इसकी बीमारी? अनिद्रा की। अगर इसी में हाइपरसोमनिया आप जोड़ देंगे ना, क्या जोड़ देंगे? हाइपर सोमनिया, तो अति निद्रा, बहुत ज्यादा नींद आने की बीमारी हो जाती है। लेकिन इंसोम्निया अनिद्रा, यानी नींद ही नहीं आती है। पेनेशिया क्या होता है? A cure of all diseases, यानी जो सभी रोग, जैसे रामबाण औषधि कहते हैं ना, वो पेनेशिया होता है। और अकेसिया क्या होता है? आपको पता होगा, जो बबूल का पेड़ होता है वो अकेसिया कहलाता है। ठीक है, याद कर लेंगे। चलें नेक्स्ट है animals that feed on plant. समझते होंगे ऐसे जानवर जो साग सब्जियों पर, पेड़ पौधों पर डिपेंड करते हैं, वो एनिमल्स क्या हैं? वो कॉर्निवरस हैं या पिसीवरस हैं या हर्बीवरस हैं या ऑमनीवरस हैं। आप कॉर्निवरस समझते हैं, कार्निवरस क्या होता है? मांसाहारी होता है। पिसीवरस समझते होंगे शायद, मछली खाने वाले जो लोग होते हैं वो आपके पिसीवरस होते हैं। हर्बीवरस कौन होता है? समझते होंगे आप, शाकाहारी होता है। और आमनीवरस कौन होता है? वो सर्वाहारी होता है, जो सभी चीजें खा सकता है। इसके साथ ये वर्ड्स भी तैयार रखिएगा, कैनिबल, यानी जो मनुष्य के मांस को खाता है वो कैनिबल होता है। तो क्या हो जाएगा, जो प्लांट वगैरह पे निर्भर होता है, कर लेंगे अब आप हर्बीवरस हो जाएगा। सारी चीज जो भी मैं यहाँ दे रहा हूँ वर्ड्स वगैरह जरूर तैयार करेगा, एक नहीं सारे सभी काम आएंगे आप। A person who loves mankind, जब भी किसी शब्द के अंत में I S T आए तो हमेशा याद रखिएगा बच्चों को क्या होता है, नाउन होता है। जब भी किसी शब्द के अंत में I S T आए तो हमेशा नाउन होता है। जब भी किसी शब्द के अंत में I S M आए तो वो भी हमेशा क्या होता है, नाउन होता है। जब भी किसी शब्द के अंत में नेस आए तो वो भी हमेशा नाउन होता है, ठीक है। जब भी किसी शब्द के अंत में ओ आर या ई डबल मतलब डबल ई आर आए तो वो भी क्या होता है, नाउन होता है। जब भी किसी शब्द के अंत में सिप आए तो वो भी क्या होता है, नाउन होता है। जब भी किसी शब्द के अंत में ई एन सी ई आए तो वो भी क्या होता है, नाउन होता है। जब भी किसी शब्द के अंत में ए एन सी ई आए वो भी हमेशा नाउन होता है। जब भी किसी शब्द के अंत में टी आई ओ एन आए तो जनरली वो भी नाउन होता है। जब भी एस आई ओ एन आए तो वो भी नाउन होता है, ठीक है। जब भी किसी शब्द के अंत में एम ई एन टी आए तो वो भी हमेशा नाउन होता है। ये याद करेंगे, काम आएगा ऐसे। ये सारे मैंने किसके दिए हैं, नाउन्स के आपको दिए हैं, तो जो आप पहचान सकते हैं। जब भी एक वर्ब प्लस ए एल आए तो वो भी हमेशा नाउन होता है, ठीक है। चलें, तो यहाँ I S T है ना, सब नाउन्स आपके हैं। तो a person who loves mankind, एक ऐसा व्यक्ति जो मानवता से प्रेम करता है, वो मिसएंथ्रोपिस्ट होता है या फिलैंथ्रोपिस्ट होता है या प्रोटागोनिस्ट होता है या एंटागोनिस्ट होता है। सबसे पहले जानें, किसी शब्द में जब आप मिस जोड़ते हैं ना, एम आई एस, तो मिस मीन्स होता है घृणा करने वाला। क्या करने वाला? घृणा करने वाला। तो ये तो होगा नहीं आपका। जब भी आप किसी शब्द में फिल जोड़ते हैं तो फिल क्या होता है? प्रेम करने वाला। और एंथ्रोप क्या होता है बच्चों? एंथ्रोप मीन्स मनुष्य होता है और I S T वो व्यक्ति होता है। तो वो व्यक्ति जो मनुष्यों से क्या करता है? प्रेम करता है, वही क्या है? ये आपका a person who loves mankind है, यानी फिलैंथ्रोपिस्ट है। फिलैंथ्रोपिस्ट कौन होता है? जो मानवता प्रेमी होता है। तो मिसएंथ्रोपिस्ट कौन हो जाएगा? जो मानव से घृणा करता है। प्रोटागोनिस्ट कौन होता है बच्चों? प्रोटागोनिस्ट होता है नायक, या जो आपका पक्षपाती होता है ना, आपके पक्ष में बोलने वाला होता है, वो प्रोटागोनिस्ट होता है। इसके मीन्स ये भी होता है वक्ता, यानी जो स्पीकर होता है वो भी प्रोटागोनिस्ट होता है। तो एंटागोनिस्ट कौन होता है? एंटागोनिस्ट होता है जो आपका विरोधी होता है, जो आपका दुश्मन होता है, प्रतिपक्षी होता है, वो क्या होता है? आपका एंटागोनिस्ट होता है, विरोधी। याद कर लेंगे, एंटागोनिस्ट विरोधी, प्रोटागोनिस्ट आपका तरफदार, आपका पक्षपाती नायक जो होता है किसी ड्रामा वगैरह में, फिलैंथ्रोपिस्ट जो मनुष्यों से प्रेम करता है, और मिसएंथ्रोपिस्ट जो मनुष्यों से घृणा करता है। और ये जो मैंने आपको सफिक्सेस दिए हैं जरूर तैयार करिएगा।
नेक्स्ट वर्ड है आपका लॉस ऑफ मेमोरी, है ना। अब तो याद हो जाएगा आपको, लॉस ऑफ मेमोरी है तो लॉस ऑफ मेमोरी इंसोम्निया नहीं होता, याद हो गया होगा आपको, ये अनिद्रा की बीमारी होती है। सोमनाम्बुलिज्म, जब भी कहीं सोम्न लिखा हो ना, इसके मीन से क्या होता है? निद्रा होता है। क्या होता है? सोमनाम मीन्स निद्रा। सोमनाम्बुलिज्म होगा या सामनी लोक्विज्म होगा या एमनेशिया होगा। तो अभी आपने पीछे पढ़ा था, जब हम अनिद्रा की बीमारी से पीड़ित होते हैं तो हम इंसोम्निया की बीमारी से पीड़ित होते हैं। लेकिन जब हम मेमोरी की प्रॉब्लम से, यानी अपनी याददाश्त, अपनी स्मरण शक्ति से प्रॉब्लम में होते हैं, तो हम एमनेशिया से होते हैं। क्या होता है ये? स्मृति लोप होता है। This is amnesia. सोमनिलोक्विज्म याद कर लीजिएगा, ये क्या होता है? नींद में बोलना। क्या होता है? नींद में। कहीं भी लोक्विज्म लगा है ना, बोलने से संबंधित है, और कहीं भी सोमनी लगा है, इसके मीन्स नींद से मतलब है। जो नींद में बोलता है वो सोमनिलोक्विस्ट होता है और उसका बोलना सोमनिलोक्विज्म हो जाएगा। कहीं भी बुलिज्म यहाँ पे है, ये चलने से मतलब है, और सोमना मीन्स निद्रा, तो सोमनीबुलिज्म क्या होता है? नींद में चलना, ये हो जाएगा। ठीक है, याद कर लेंगे। इंसोम्निया यानी अनिद्रा की बीमारी, हाइपरसोमनिया ये अतिनिद्रा की बीमारी, सामनाम्बुलिज्म नींद में चलना, सोमनिलोक्विज्म नींद में बोलना, और एमनेशिया स्मृति लोप। A person who can use both hands equally, एक व्यक्ति जो अपने दोनों हाथों को एक समान तरीके से यूज कर सकता हो, दक्षता के साथ यूज कर सकता हो, वो क्या होगा? एम्फीबियन या एक्वेटिक या एम्बिगुअस या एम्बिडेक्स्ट्रस। वो एम्फीबियन नहीं होगा। ये क्या होता है? उभयचर होता है, जो जल और थल दोनों जगह रह सकता हो। वो एक्वेटिक नहीं होगा, एक्वेटिक जो केवल जल में रह सकता हो। एम्बिगुअस नहीं होगा। एम्बिगुअस क्या होता है? जो अस्पष्ट होता है, द्विअर्थी होता है, वो एम्बिगुअस होता है। और एम्बिडेक्स्ट्रस कौन होता है? जो दोनों हाथों से, किसे बच्चों? जो दोनों हाथों से दक्ष होता है वो क्या होता है आपका? एम्बिडेक्स्ट्रस होता है। ठीक है, एम्बिगुअस क्या हो जाएगा? अस्पष्ट यानी अनक्लियर जो होता है, वेग होता है। अक्वेटिक जो जल में रहने वाला होता है, और एम्फीबियन जो जल और थल दोनों जगह रह सकता हो, वो एम्फीबियन होता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका? Ambidextrous. Place for keeping birds, क्या वो एपियरी होगा, क्या वो एनोनिमस होगा, क्या वो ब्यूरो होगा या एवियरी होगा? देखिए कहीं भी एपीआई लगा है ना, एपी मीन्स मधुमक्खी होता है। क्या होता है? मधुमक्खी, याद कर लेंगे। कहीं भी ए प्लस निम लगा है, निम मीन्स होता है नाम और एन मीन्स बिना, तो जो बिना नाम का होता है वो एनोनिमस होता है, यानी बिना नाम का, ये क्या हो जाएगा? अनोनिमस। ठीक है, और ब्यूरो में जानते होंगे आप, कार्यालय होता है। और एविरी, कहीं भी ए वी आई लगा है, एरी मीन्स ही क्या होता है, एवी मीन्स पक्षी होता है। तो एवियरी जहां पे हम पक्षियों को रखते हैं, पक्षीशाला जो होती है वो एवियरी होता है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। Animals that can live on land in water, अभी हमने पढ़ा था ना, क्या हो जाएगा, खोज लें जल्दी से खोज लें, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम्फीबियन हो जाएगा, यानी जो जल और थल दोनों जगह रह सकता हो। याद हो गया एक्वेटिक जो जल में रहता हो। एम्बिगुअस आपको याद हो गया जो अस्पष्ट हो, यानी जो वेग हो, अस्पष्ट हो, अनक्लियर हो। और एम्बिडेक्स्ट्रस भी याद हो गया होगा जो दोनों हाथों से दक्ष हो। आपको लग रहा हो सही दोबारा आपने दिया, इसलिए दिया कि क्वेश्चन चेंज करके पहले था। दूसरा, ये सारे वर्ड्स तभी याद होंगे जब आप बार बार इन वर्ड्स को देखेंगे और तैयार करेंगे आप, ठीक है। चले नेक्स्ट है one who does not believe in God. मैं धीरे बोल करके, धीरे करा के आराम से आपको समझा सकता हूँ, लेकिन इससे कम क्वेश्चंस करेंगे। और अगर आप ज्यादा क्वेश्चंस करना चाहते हैं तो स्पीड को आपको मेंटेन करना होगा। चलिए, one who does not believe in God, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। तो हम यहाँ चार शब्दों को समझेंगे। एक व्यक्ति जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता है वो थीस्ट तो नहीं होगा। ये कौन होता है? आस्तिक होता है, जो ईश्वर में विश्वास करता है वो क्या होगा? अथीस्ट होगा, हुआ ना, जो क्या होता है? नास्तिक होता है। एग्नोस्टिक कौन होता है? जो संशयवादी होता है, अभी मैं समझा रहा हूं। और डीस्ट कौन होता है? जो देवतावादी होता है, यानी वो मानता है कि देवता ने यानी गॉड ने इस यूनिवर्स का निर्माण किया, लेकिन वो फिर उसने इस यूनिवर्स को क्या कर दिया? अबेंडन कर दिया, छोड़ दिया। ये डीस्ट होता है, यानी ये रैशनल आधार पे, तार्किक आधार पे ईश्वर में विश्वास करता है, न कि रिलीजन के आधार पे। ये कौन है? जो ईश्वर में पूर्ण विश्वास करता है। ये कौन है? जो ईश्वर में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता है। और ये कौन है? जो थीस्ट और अथीस्ट के बीच में है, यानी ये श्योर नहीं है कि ईश्वर है या नहीं है। तैयार जरूर करिएगा, काम आएगा। थीस्ट जो विश्वास करता है, अथीस्ट जो विश्वास नहीं करता है, agnostic one who is not sure about the existence of God, यानी जो निश्चित नहीं कि ईश्वर है कि नहीं, वो एग्नोस्टिक होता है। और डीस्ट जो ईश्वर को तर्क के आधार पे उसमें क्या करता है? विश्वास करता है, ठीक है। चलिए, child born after the death of its father, एक बच्चा जो अपने पिता की मौत के बाद जन्म लेता है वो पोस्ट वार नहीं है, ये तो युद्ध के बाद की स्थिति होती है, वो पोस्ट ह्यूमस है। पोस्ट मीन्स क्या होता है बच्चों? पोस्ट मीन्स होता है कहीं भी बाद, और ह्यूमस समझते होंगे एक मनुष्य, एक मानव, यानी जो अप, जो मनुष्य, जो बच्चा अपने पिता की मौत के बाद जन्म लेता है वो पोस्ट ह्यूमस होता है। क्या हो जाएगा? पिता की मौत के बाद जन्म लेने वाला बच्चा पोस्ट ह्यूमस हो जाएगा। पोस्ट क्लाइंट समझते हैं ये बाद वाला क्लाइंट। और पेस्टिसाइड क्या होता है?
इंसेक्टिसाइड होता है। क्या होता है? इंसेक्टिसाइड, यानी कीटनाशक जो होता है वो पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड होता है। याद हो जाएगा, एक बच्चा जिसने अपने पिता की मौत के बाद जन्म लिया हो वो पोस्टह्यूमस होता है। One who works for the welfare of others, जो दूसरों के कल्याण के लिए काम करता है बच्चों। फिर से एक तरह से वही क्वेश्चन, लेकिन आपका रिवीजन है, वो कौन है? फिलैंथ्रोपिस्ट है, है ना। वो मिसएंथ्रोपिस्ट नहीं, याद हो गया, मिस मीन्स घृणा करना होता है, और यहाँ भी मिस देखे घृणा करना, और गैमिस्ट मीन्स कौन होता है? जो शादी से घृणा करता है। मिसोगैमिस्ट कौन होता है? जो विवाह से घृणा करने वाला होता है, वो कौन होता है? वो आपका मिसोगैमिस्ट होता है। और अल्ट्रुइस्ट कौन है? जो दूसरों के, कहा यहाँ इसका आंसर फिलैंथ्रोपिस्ट न ले बच्चों, बल्कि यहाँ पे आपको उससे बेहतर आंसर है अल्ट्रुइस्ट। देखें, जब हम मनुष्यों से प्रेम करते हैं तो हम क्या हैं? फिलैंथ्रोपिस्ट है। क्या है? जब हम मनुष्यों से प्रेम करते हैं तो हम फिलैंथ्रोपिस्ट हैं। लेकिन यहाँ एक क्वेश्चन, जब हम दूसरों के कल्याण के बारे में सोचते हैं तो हम अल्ट्रुइस्ट हैं। अल्ट्रुइस्ट मीन्स याद होगा सभी बच्चों को, परोपकारी हो जाए। क्या हो जाएगा? परोपकारी। अगर ये अल्ट्रुइस्ट नहीं होता तो कुछ सेंस पे आप फिलैंथ्रोपिस्ट ले सकते थे, लेकिन आपने अल्ट्रुइस्ट लिया है, अल्ट्रुइस्ट मीन्स ही परोपकारी होता है, तो आपका आंसर इसका क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। याद हो जाएगा, अल्ट्रुइस्ट परोपकारी होता है, मिसोगैमिस्ट जो शादी वगैरह से घृणा करता हो, मिसोएंथ्रोपिस्ट मिसएंथ्रोपिस्ट जो मनुष्य से घृणा करता हो, और फिलैंथ्रोपिस्ट जो मनुष्य से प्रेम करता हो। A medicine to kill the effect of poison, एक ऐसी दवा जो जहर के प्रभाव को कम करती है, वो एंटीरूम है या एंटीमनी है या एंटीडोट है या एंटीलोप है। एंटी रूम तो नहीं होगा। एंटी रूम क्या होता है? जो मुख्य कमरे से पहले का कमरा होता है वो एंटी रूम होता है। एंटीमनी आप जानते होंगे, एंटीमनी क्या होता है बच्चों? काजल, सूरमा जिसको आप कहते हैं ना, काजल वो होता है। आप कंफ्यूज नहीं होइएगा इस वर्ड से। एलीमनी, एलीमनी क्या होता है? ये भरण पोषण राशि होती है बच्चों। क्या होती है? भरण पोषण राशि जो होती है वो एलीमनी होती है। लेकिन एंटीमनी क्या होता है? ये काजल या सूरमा होता है। एंटीडोट क्या होता है आप जानते हैं, जहरनाशक होता है। क्या होता है? जहरनाशक, जो जहर के प्रभाव को कम करता हो वो जहरनाशक है। और एंटीलोप जानते होंगे आप, मृग या हिरन को कहते हैं, ये एंटीलोप होता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? एंटीडोट यानी जहरनाशक। The life history of a person written by others, आप जानते हैं बच्चों ये क्या हो जाएगा? बायोग्राफी। क्या हो जाएगा? बायोग्राफी क्या होता है? जब एक व्यक्ति का इतिहास कोई और लिखता है।
ऑटोबायोग्राफी क्या होता है? जब हम आत्मकथा यानी अपनी अपनी बारे में खुद लिखते हैं। डॉक्यूमेंट्री क्या होता है? किसी पर डॉक्यूमेंटेशन करना, उसके बारे में बताना। और मेमोयर्स क्या होता है? संस्मरण। क्या होता है? संस्मरण। जब अपनी यादों के आधार पे कुछ लिखते हैं तो वो मेमोयर्स होता है। डॉक्यूमेंट्री अक्सर आप मूवीज देखते होंगे। ऑटोबायोग्राफी जब आप अपने बारे में खुद लिख रहे हैं, और बायोग्राफी मीन्स जीवनी, अर्थात जब आपके बारे में कोई और लिखता है। तो ये रिटन बाय अदर्स दिया गया है ना, तो इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। A man having no hair on the scalp. Scalp means क्या होता है? उसका जो सर है, जो ऊपर सर है वो। तो क्या एक व्यक्ति जिसके सर पे बाल नहीं वो ब्रशी होगा? नहीं, ब्रशी तो खुद क्या होता है? हेयरी होता है, जिसे आप हिंदी में जानते होंगे ये कहते हैं झबरा, है ना, झबरा कुत्ता आपने देखा होगा, तो वो ब्रशी होता है। बाल्ड कौन होता है? जो गंजा होता है। रूबी आप जानते होंगे माणिक भी होता है, या जो गहरे लाल रंग का होता है वो भी क्या होता है? रूबी होता है। और टॉम बॉय समझते होंगे वो लड़की जो लड़कों जैसे बाल वगैरह रखती है, कपड़े वगैरह पहनती है, वो टॉम बॉय कहलाती है। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? बॉल्ड। बॉल्ड मीन्स गंजा। अ मैन, एक minute, one who is chosen to, एक मिनट बच्चों शायद छूट रहा है, नहीं सही है, चलिए, one who is chosen to settle the dispute, एक ऐसा जिसे किसी विवाद को, झगड़े को निपटाने के लिए चुना गया हो, वो कौन है? वो आर्म चेयर है या आर्म्स है या आर्बिट्रेटर है या ट्रेटर है? आर्म चेयर तो नहीं होगा ना, समझ गए होंगे आप आर्म चेयर। आर्म्स भी नहीं होगा, शस्त्र जनरली होता है इसके मीन्स। वो आर्बिट्रेटर है, या वो कौन है बच्चों? वो जज है, या वो कौन है? वो पंच है, या वो कौन है? वो आर्बिटर है, या वो कौन है? वो रेफरी है, है ना। ये आपका वो होता है जिसे आप पंच कहते हैं, है ना। पंच जो होते हैं आप समझते होंगे जो किसी झगड़े का समाधान करते हैं, वो आर्बिट्रेटर होते हैं। क्वेश्चन था हमारा one who is chosen to settle the dispute, तो आंसर हो जाएगा आर्बिट्रेटर। ट्रेटर कौन होता है? जो डिसलॉयल होता है, मीन्स एक तरह से देशद्रोही या विश्वासघाती होता है, ठीक है। अ लवर ऑफ बुक्स, कहीं भी बिब्लियो लगा है, कहीं भी बिब्लियो मीन्स ही क्या होता है? पुस्तक। क्या होता है बिब्लियो मीन्स? पुस्तक। और कहीं भी फोव लगा है, फोव मीन्स होता है मतलब डर, यानी आपका फोबिया, डर जो होता है। तो जो डर रहा है वो बिब्लियोफोबिया लवर तो होगा नहीं वो।
बिब्लियोथेक क्या होता है बच्चों? बिब्लियोथेक होता है लाइब्रेरी। क्या होता है? लाइब्रेरी। पुस्तकालय को हम क्या कहते हैं? बिब्लियोथेक कहते हैं। बिब्लियोग्राफी क्या होती है? ग्रंथ सूची। क्या होती है? ग्रंथ सूची। जो आप कैटलॉग यूज करते हैं किताबों का, वो बिब्लियोग्राफी भी कहलाती है। और बिब्लियोफाइल, बिब्लियो मीन्स पुस्तक और फाइल कहीं भी है, फाइल मीन्स प्रेमी, तो पुस्तकों से जो प्रेम करने वाला है वो लवर ऑफ बुक्स है, यानी बिब्लियोफाइल हो जाएगा। An instrument measuring wind pressure, जो हवा के दबाव को महसूस करता है, मीन्स मापता है, वो एरोमीटर होता है, बैरोमीटर होता है, एम्बिडेक्स्ट्रस होता है, बाइलिंगुअल होता है। तो एम्बिडेक्स्ट्रस तो नहीं होगा, याद हो गया होगा ना आपको, ये कौन है जो दोनों हाथों से दक्ष होता है। बाइलिंगुअल तो नहीं होगा, बाइलिंगुअल द्विभाषी, जो दो भाषा में लिखा गया हो वो बाइलिंगुअल होता है। एरोमीटर तो नहीं होगा, एरोमीटर क्या होता है? जो किसी चीज के घनत्व, वायु के घनत्व को जो नापने वाला होता है वो एरोमीटर होता है। तो क्या हो जाएगा ये? बैरोमीटर हो जाएगा, जिसे हम वायु दाब मापी कहते हैं, बैरोमीटर। ठीक है, हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बैरोमीटर। फिर आपका है a person who is unable to pay his debt, यानी वो व्यक्ति जो अपने लिए गए कर्ज को अदा करने में असक्षम होता है, अनेबल होता है, वो प्रॉस्पेरस तो नहीं होगा। प्रॉस्पेरस कौन होता है? जो समृद्ध होता है। समृद्ध रहेगा तो फिर अदा कर लेगा वो। ह्यूमिलिएटिंग तो नहीं होगा। ह्यूमिलिएटिंग कौन होता है? जो अपमानजनक होता है, इससे अपमान का क्या मतलब है। वो अल्ट्रुइस्ट तो नहीं होगा। देखिए मैंने रिवीजन कराया, अल्ट्रुइस्ट याद हो गया आपको, जो दूसरों के वेलफेयर के बारे में सोचता है, मीन्स जो परोपकारी होता है, वो BANK करप्ट होगा। कौन होगा? वो BANK करप्ट होगा, जो दिवालिया होगा। भूलिएगा नहीं, ये वर्ड भी याद कर लीजिएगा, वो इंसॉल्वेंट भी होता है। कौन होता है? इंसॉल्वेंट मीन्स भी दिवालिया होता है और BANK करप्ट मीन्स भी दिवालिया। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? D option. That which that which happens once in a year, कोई चीज जो साल भर में एक बार होती है वो क्या होगी? एनिवर्सरी होगी, बाई एनुअल होगी, माइजरली होगी या एनुअल होगी। माइजरली तो नहीं होगा, माइजरली तो याद हो गया ना, कंजूस होता है। बाई कहीं भी लगा है, बाई मीन्स दो होता है, तो हम तो वंस की बात कर रहे हैं, तो बाई एनुअल यानी दो वर्षों में एक बार होने वाला, ये भी नहीं होगा। एनिवर्सरी नहीं होगा। एनिवर्सरी क्या होता है? ये फिक्स है, इसे हम कहते हैं साल गिरह। क्या कहते हैं? साल गिरह। ये तो फिक्स होता है, तुम्हारा क्या हो जाएगा? एनुअल। एनुअल क्या होता है? सालाना, यानी साल भर में कभी भी जो एक बार पड़ता है वो एनुअल होता है।
A thing likely to be broken easily, यानी कोई ऐसी चीज जिसे आप आसानी से तोड़ दें, वो टफ तो नहीं होगा। टफ मीन्स क्या होता है? कठोर। वो ब्रिटल होता है। क्या होता है? ब्रिटल। ब्रिटल मीन्स होता है क्षणभंगुर। क्या होता है बच्चों? क्षणभंगुर, जो आसानी से टूट जाए वो ब्रिटल होता है। वो कर्सिव तो नहीं होगा। कर्सिव क्या होता है? जब आप घसीट करके जो राइटिंग लिखते हैं ना, वो कर्सिव राइटिंग होती है। और निम्बल क्या होता है? निम्बल होता है चतुर या चालाक या फुर्तीला जो होता है, मीन्स जो एजाइल होता है वो निम्बल होता है। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? जो आसानी से टूट जाए वो ब्रिटल होता है। A list of books, menu तो नहीं होना चाहिए ना, ड्रायर्स तो कतई नहीं होगा, एवी साइड तो आपको याद हो गया होगा, क्या हो जाएगा वो? कैटलॉग हो जाएगा। और लिस्ट ऑफ बुक्स क्या हो जाएगा? कैटलॉग, जो किताबों की सूची होती है ना, वो क्या कैटलॉग या बिब्लियोथेक हो जाएगा। एवी साइड आपको याद हो गया होगा, कहीं भी एवी लगा है, एवी मीन्स पक्षी, और किसी शब्द में सी I D E लगा है, इसके मीन्स क्या होती है? हत्या। तो एविसाइड पक्षियों की हत्या। जैसे अगर आपको पिता की हत्या की बात करनी हो तो आपको याद होगा क्या होता है? पैट्रिसाइड। माता की हत्या की बात करनी हो तो आपको याद होगा क्या होता है? मैट्रिसाइड। भाई की हत्या की बात करनी है तो क्या होता है वो? फ्रैट्रिसाइड। बहन की हत्या की बात करनी हो तो क्या होता है? सोरोरिसाइड। दोस्त की हत्या की बात करनी हो तो क्या होगा? एमसीसाइड। पत्नी की हत्या की बात करनी हो तो क्या होगा? अक्जोरिसाइड। मान लीजिए किसी बूढ़े की हत्या की बात करनी हो या किसी मतलब बहुत अधिक समूह में बात करें, सबके लिए अलग-अलग क्या बनाए गए हैं? वर्ड्स बनाए गए हैं। क्या बनाए गए बच्चों? जैसे कुत्ते की हत्या की बात करनी हो तो कैनिसाइड, मान लीजिए बिल्ली की हत्या की बात करनी हो तो फेलिसाइड, है ना। मान लीजिए बहुत ज्यादा लोगों की हत्या की बात करनी हो तो जेनोसाइड, समूह में जब लोगों की हत्या की जाती है वो जेनोसाइड होता है। याद कर लीजिएगा, काम आएगा बच्चों। ऐसे अभी आपने पढ़ा था ना वो पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड, है ना, ये ये सारे जहां साइड लगे होते हैं इनके मीन्स मर्डर होता है आपका। और ये जो पैटर है पिता, मैटर है माता, फ्रेटर है भाई, सोरोरी है बहन, एमसी है दोस्त, अक्सोरी है पत्नी, जेनो है समुद्र यानी बहुत विशाल बहुत ज्यादा, फेली है बिल्ली, कैनी है कुत्ता, पेस्टी कीट, यानी इस तरीके से इनका निर्माण किया गया है। चलिए तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाए, अरे सी नहीं होगा, क्या हो जाएगा? कैटलॉग हो जाएगा। नेक्स्ट, अब आपका देखिए सेगमेंट चेंज हो गया, सिनोनिम्स आ गए आपके पास। अबेंडन, अबेंडन का क्या हो जाएगा? ग्रेस्प करना, लीव करना, होल्ड करना या कैच करना।
तो अगर अबेंडन की मीनिंग आपको याद हो, अबेंडन मीन्स छोड़ देना होता है, तो ग्रेस्प तो इसका एंटोनिम हो जाएगा, होल्ड इसका एंटोनिम हो जाएगा, कैच इसका एंटोनिम हो जाएगा, लेकिन लीव मीन्स आप जानते हैं क्या होता है, छोड़ देना। तो अबेंडन का एंटोनिम भी मैंने दिया है और सिनोनिम भी आपको दिया। नेक्स्ट होता है एबॉलिश। एबॉलिश क्या होता है? नष्ट कर देना, समाप्त कर देना। क्या होता है एबॉलिश मीन्स? समाप्त कर देना। तो बिल्ड मीन्स निर्माण करना होता है, मोल्ड मीन्स निर्माण करना होता है, क्विट मीन्स बीच में छोड़ देना होता है, और इरेडिकेट मीन्स भी नष्ट कर देना, समाप्त कर देना। तो ये तो इसका एंटोनिम हो जाएगा। मोल्ड मीन्स ढालना होता है, सांचे में ढालना, निर्माण करना, तो ये भी एंटोनिम हो जाएगा। क्विट बीच में छोड़ना होता है, ये तो होगा नहीं, तो क्या हो जाएगा? इरेडिकेट मीन्स भी नष्ट कर देना। तो एबॉलिश मीन्स भी नष्ट करना और इरेडिकेट मीन्स भी नष्ट कर देना। एब्सटेन का सिनोनिम क्या हो जाएगा बच्चों? अवॉइड होगा या स्टिक होगा या नलीफाई होगा या डिस्ट्रॉय होगा। क्या हो जाएगा एब्सटेन का? एब्सटेन मीन्स क्या होता है? एब्सटेन मीन्स होता है किसी चीज से परहेज करना। ध्यान रखिए एग्जाम में अगर एब्सटेन दिया जाए तो इसके साथ प्रीपोजिशन के रूप में फ्रॉम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। रिफ्रेन के साथ भी फ्रॉम का प्रयोग करते हैं, ठीक है। एक्सोनरेट के साथ भी फ्रॉम का प्रयोग करते हैं, है ना। तो ये छोटी-छोटी चीजें तैयार करिएगा। चलिए, तो एब्सटेन मीन्स अगर परहेज करना होता है तो क्या हो जाएगा? अवॉइड करना। स्टिक तो इसका एंटोनिम हो जाएगा ना, चिपक जाना। नलीफाई क्या होता है? अमान्य करार कर देना। अमान्य करार करना मीन्स अमान्य कर देना, नलीफाई कर देना होता है। जैसे किसी डिसीजन को नलीफाई कर दिया गया, अमान्य कर दिया गया। डिस्ट्रॉय मीन्स नष्ट करना होता है, तो यहाँ नष्ट करने का मतलब है नहीं। तो एब्सटेन मीन्स परहेज करना, तो अवॉइड मीन्स भी बचना, परहेज करना। नेक्स्ट वर्ड है आपका एक्सेस। क्या हो जाएगा इसका synonym? Reach, avoid, abolish, eradicate. आप कर सकते हैं बच्चों। एक्सेस मीन्स क्या होती है? कहीं तक आपकी पहुंच नहीं, लोग कहते हैं हमारी वहां तक एक्सेस नहीं है, पहुंच नहीं है, तो यानी क्या हो जाएगा आंसर हमारा? रीच हो जाएगा। अवॉइड अभी आपने पढ़ा था, याद कर लीजिएगा, परहेज करना, बचना। एबॉलिश अभी आपने पढ़ा था, समाप्त कर देना, नष्ट कर देना। और इरेडिकेट भी आपने पढ़ा था, नष्ट कर देना। यानी रिवीजन के लिए मैंने दिया कि भूले ना आप। अक्यूज नॉर्मल वर्ड है लेकिन कमजोर बच्चों के लिए दिया गया। अक्यूज मीन्स क्या इसका सिनोनिम हो जाएगा? प्रेज होगा या एडमायर होगा या अपलॉड होगा या ब्लेम होगा। जैसे ब्लेम मैंने कहा होगा, आपके मन में आ गया होगा कि अक्यूज मीन्स होता है आरोप लगाना, यही होता है ना, अक्यूज मीन्स आरोप लगाना, तो ब्लेम मीन्स भी आरोप लगाना। ये जो तीनों है ना इसके एंटोनिम्स हैं, प्रेज, एडमायर और अप्लाड तीनों मीन्स क्या होता है? प्रशंसा करना। याद कर लेंगे, तीनों मीन्स प्रशंसा करना। ब्लेम मीन्स आरोप लगाना, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, कहीं भी अगर एग्जाम में आपको अक्यूज दिया गया है तो इसका जो प्रेपोजिशन होता है वो ऑफ होता है। कहीं भी अगर कन्विक्ट दिया गया है तो इसके साथ भी ऑफ लगाते हैं। कहीं भी अगर फॉन्ड दिया गया है तो इसके साथ भी प्रीपोजिशन ऑफ लगाते हैं, है ना। इस तरह छोटी छोटी चीजें तैयार कर लेंगे, एग्जाम में आपके काम आएगा। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा? अक्यूज का ब्लेम कर। नेक्स्ट वर्ड है आपका एडमोनिश, ठीक है, एडमोनिश। किसी भी शब्द के अंत में I S H आता है ना तो वो एडजेक्टिव होता है। क्या होता है? एडजेक्टिव। लेकिन कभी-कभी I S H से क्या बनाते हैं? वर्ब भी बनाते हैं, लेकिन जनरली I S H क्या होता है? एडजेक्टिव। ध्यान रखिएगा। जैसे आप देखते होंगे ये फूल में I S H जोड़ दिया गया, एडजेक्टिव हो गया। ये ग्रीन में I S H जोड़ दिया गया, एडजेक्टिव हो गया। रेड में I S S H जोड़, जोड़ दिया गया, एडजेक्टिव हो गया। ये एडजेक्टिव्स होते हैं, लेकिन यहाँ एडमोनिश वर्ब है आपकी, ध्यान रखिएगा। एडमोनिश मीन्स क्या होता है? किसी को चेतावनी देना। क्या करना? चेतावनी देना या डांटना, फटकारना। तो रिकाउंट होगा या फुलिश होगा या रिव्यूक होगा या चीयर। चीयर तो नहीं होगा। चीयर मीन्स क्या होता है? तालियां बजाकर किसी की प्रशंसा करना, है ना, खुशी प्रकट करना, ये तो नहीं होगा। फुलिश तो नहीं होगा। फुलिश मीन्स होता है मूर्ख, ये तो नहीं होगा। रिकाउंट क्या होता है? किसी चीज का वर्णन करना होता है। क्या होता है बच्चों? किसी चीज का वर्णन करना। ध्यान रखिए, रिकाउंट और इस रिकाउंट में फर्क है। इस रिकाउंट में फिर से गिनना, लेकिन इस रिकाउंट में वर्णन करना, ब्यौरा देना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? रिब्यूक। रिब्यूक मीन्स क्या होता है? किसी को डांटना, किसी को चाइड करना, किसी को स्कॉल्ड करना, किसी को वार्न करना, किसी को रिबफ करना। ये क्या होता है? डांटना, फटकारना, झिड़कना। तो हमारा एडमोनिश मीन्स क्या हो जाएगा? रिब्यूक करना, डांटना। नेक्स्ट सिनोनिम है आपका एडवर्सरी। जब किसी शब्द के अंत में ए आर वाई आता है तो वो भी क्या होता है आपका? नाउन होता है बच्चों। क्या होता है? नाउन। तो एडवर्सरी मीन्स क्या होता है? दुश्मन, ठीक है, दुश्मन। तो फो मीन्स भी आप जानते हैं, फो मीन्स क्या होता है? दुश्मन। फ्रेंड तो एंटोनिम हो जाएगा इसका। लिविंग सजीव को कहते हैं, और नेसेसरी आप सारे बच्चे जानते हैं, नेसेसरी मीन्स जरूरी होता है। यहाँ देखिए ए आर वाई है, लेकिन ये यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह काम करेगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है अफ्लुएंस। किसी भी शब्द के अंत में ई एन सी ई आता है तो वो हमेशा क्या होता है? नाउन होता है, याद हो जाएगा। तो अफ्लुएंस मीन्स होता क्या है? अफ्लुएंस मीन्स होता है समृद्धि, यानी धन संपदा। तो पावर्टी तो नहीं होगा, ये इसका एंटोनिम हो जाएगा। नेसेसिटी तो नहीं होगा। किसी भी शब्द के अंत में I T Y आता है ना, ये भी हमेशा नाउन आता है, नाउन होता है। रिचनेस आपने पढ़ा था, नेस होता है तो ये भी हमेशा नाउन होता है।
चाइड अभी मैंने रिवीजन के लिए दिया आपको, चाइड मीन्स याद हो गया, डांटना फटकारना। तो अगर अफ्लुएंस में समृद्धि होती है तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? रिचनेस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है एग्रीगेट। एग्रीगेट क्या होता है? एग्रीगेट मीन्स होता है संपूर्ण। क्या होता है एग्रीगेट मीन्स? संपूर्ण। अब तो कर लेंगे आप ना, फ्रीक्वेंटली तो नहीं होगा, जो बार बार होता है वो फ्रीक्वेंटली होता है। पार्शियली तो नहीं होगा, पार्शियली मीन्स होता है आंशिक। क्या होता है बच्चों? पार्शियली मीन्स आंशिक। टोटल हो जाएगा, हो जाएगा ना, टोटल मीन्स संपूर्ण हो जाता है। तो एग्रीगेट का सिनोनिम क्या हो जाएगा? टोटल। फ्रैक्शन आप समझते होंगे, फ्रैक्शन मीन्स अंश होता है, भिन्न होता है। कुछ वर्ड्स और देख लें। एलिगेशन, एलिगेशन क्या होता है बच्चों, याद है एलिगेशन? एलिगेशन का क्या हो जाएगा सिनोनिम? चार्ज या अप्लाज या एम्बिगुअस या एनिहिलेशन। तो एलिगेशन मीन्स क्या होता है? एलिगेशन मीन्स होता है आरोप। क्या होता है? आरोप। यानी एक तरह से आप ये कह सकते हैं इंडिक्टमेंट या इम्पीचमेंट। थोड़ा सा तेज पढ़ाने की वजह है कि आप जल्दी से कर लें और ज्यादा क्वेश्चंस कर लें आप। तो एलिगेशन मीन्स आरोप, तो चार्ज मीन्स भी क्या होता है बच्चों? चार्ज मीन्स आरोप होता है, याद कर लीजिएगा। चार्ज मीन्स चार्ज करना भी होता है और चार्ज मीन्स आरोप भी होता है, आरोप लगाना भी होता है। लेकिन अप्लाज आपने पढ़ा था, अप्लाज मीन्स प्रशंसा होती है, क्या होती है? तो एंटोनिम हो जाएगा। एम्बिगुअस आपको याद हो गया होगा, आप पढ़े थे आप, अस्पष्ट होता है। और एनिहिलेशन मीन्स क्या होता है? नाश होता है, किसी चीज के नष्ट होने का कार्य जो होता है वो एनिहिलेशन होता है। तो एलिगेशन मीन्स आरोप, तो चार्ज मीन्स भी आरोप। अब ये देखिए एक बढ़िया सेक्शन में जुड़ा है sentence filler. ये सारे क्वेश्चंस वही हैं जो आपके exams में ऑलरेडी दिए जा चुके हैं, रिवीजन हो जाएगा, आपको पता भी चल जाएगा कहाँ पे क्या करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका, yesterday I saw dash European riding on dash elephant, है ना। जिन बच्चों ने अभी भी सब्सक्राइब न किया हो वो जरूर सब्सक्राइब कर ले बच्चों। चले, तो yesterday I saw dash European riding on. आप समझते होंगे यहाँ पे आर्टिकल को भरना है हमको, तो यूरोपियन भले ई से शुरू हो रहा है लेकिन हमारा प्रोनाउंसिएशन क्या है? य से है, और य क्या होता है? कॉन्सोनेंट होता है। तो कॉन्सोनेंट के पहले क्या लगाते हैं? ए लगाते हैं, ठीक है। और ये एलिफेंट है, ए मतलब ए वावल है, यानी क्या लगाते हैं वावल साउंड के पहले? एन लगाते हैं। तो हमारा क्या हो जाएगा? Yesterday I saw a European riding on an elephant, यानी हमारा आंसर हो जाएगा ए और एन, सी ऑप्शन, ठीक है। अगर आपने अब तक लाइक ना किया हो, आपको सेक्शन अच्छा लग रहा हो तो जरूर आप लाइक कर लें ताकि मुझे भी लगे कि हाँ बच्चे जो हैं जुड़े हुए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अ प्रिजनर वाज अक्यूज्ड। अभी हमने बात की थी ना कि अक्यूज्ड के साथ जिस चीज का आरोप आप लगाते हैं वो क्या हो जाता है? ऑफ। लेकिन कंफ्यूज नहीं होएगा बच्चों, अगर ये होता, अगर ऐसे क्वेश्चन होता आपका, मान लीजिए, देखिए काम आएगा आपके बच्चों, the prisoner was Accused dash his father. अब आपने जैसे ही अक्यूज देखा, आप क्या लगाना चाहेंगे? ऑफ, लेकिन ऑफ लगेगा नहीं, यहाँ क्या लगेगा? बाई, क्योंकि उसके पिता के द्वारा उस पर आरोप लगाया गया, इसलिए यहाँ बाई लगेगा। इसलिए रटिएगा नहीं, जिस चीज का आरोप लगाते हैं तब अक्यूज्ड के साथ ऑफ लगाते हैं, और जिसके द्वारा आरोप लगाते हैं वहाँ अक्यूज्ड बाई हो जाता है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? B option. This dress is dash and that is mine. ये ड्रेस तुम्हारा है और ये ड्रेस, ड्रेस जो है ये मेरा है। तो आप पहले ये जान लें कि कभी भी जो पॉजिटिव एडजेक्टिव होता है, योर हुआ, माई हुआ, हर हुआ, ये कभी भी अकेले नहीं आ सकता है बच्चों, कभी भी ये अकेले नहीं आ सकता है, इसलिए यहाँ योर कभी नहीं हो सकता है। और this dress is your book, ये तो कभी हो नहीं सकता है। और this dress is your book, आप सॉरी यहाँ पे आवर बुक है और यहाँ पे योर बुक, कभी हो नहीं सकता है। तो दिस ड्रेस इज योर्स, अकेले क्या आ सकता है बच्चों? अकेले आ सकता है पॉजिटिव प्रोनाउन। तो योर्स क्या है? पॉजिटिव प्रोनाउन है ना। तो यहाँ क्या हो जाए, दिस ड्रेस इज योर्स, ये ड्रेस तुम्हारी है, and that is mine. Mine means क्या होता है? मेरी। जैसे माई है ना, ये कभी अकेले नहीं आ सकता है, लेकिन माइन हमेशा अकेले आता है। ये जो योर है ये कभी अकेले नहीं आ सकता है, लेकिन योर्स हमेशा अकेले आता है। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? Yours. Are you sorry, preposition का प्रयोग है। Are you sorry dash what you have done, क्या लेना चाहेंगे सॉरी के साथ? विद, ओवर, फॉर या बाय। ठीक है, याद होगा आपको। आर यू सॉरी फॉर, है ना, सॉरी के साथ क्या लगाते हैं? For. Are you sorry for what you have done, क्या तुम्हें दुख है उस चीज के लिए जो तुमने किया है? तो याद कर लेंगे सॉरी के साथ जिस चीज का दुख है वहां पे फॉर का प्रयोग करेंगे। तुम्हारा आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है why are you always suspicious dash में। सस्पिशियस मीन्स होता है जो शक करने वाला होता है, यानी संदेही जो होता है वो सस्पिशियस होता है। तो वाई आर ऑलवेज सस्पिशियस, तुम क्यों हमेशा शक करते हो? डैश में सस्पिशियस के साथ हमारा प्रेपोजिशन क्या होता है? ऑफ होता है। क्या होता है बच्चों? सस्पिशियस के साथ ऑफ हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। The headmaster dash to speak to you, tense से संबंधित सेंटेंस फिलर था आपका, आप अपने से भी कर सकते हैं। क्या द हेडमास्टर इज वांटिंग या वाज वांटिंग होगा? क्या वांट में हम इस तरीके से आईएनजी जोड़ सकते हैं? क्या बिलीव में हम आईएनजी जोड़ सकते हैं टेंस के लेवल पे? क्या अंडरस्टैंड में टेंस के लेवल पे आईएनजी जोड़ सकते हैं? क्या बिलोंग में जोड़ सकते हैं? क्या प्लीज में जोड़ सकते हैं? क्या कंसिडर में जोड़ सकते हैं वर्ब के रूप में? नहीं ना, तो वैसे ही वांट में भी नहीं जोड़ सकते हैं। और हिंदी देखें, हेडमास्टर बात करना चाहते हैं किससे? टू यू, तुमसे। तो वांट्स यहाँ हो जाएगा हमारा आंसर वांट्स। एक चीज और देखें, कभी भी अगर आप स्पीक का प्रयोग करिएगा, मैंने शायद कल भी लिखा था उस वीडियो में, जो कल मैंने वीडियो डाली थी उसको देख लीजिएगा, बहुत काम आएगा। उसमें मैंने आपको जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें थी वो आपको वहां पे एक साथ करके प्रीपोजिशन से संबंध दे दिया था। कभी भी स्पीक का प्रयोग है, कभी भी प्रे का प्रयोग है, कभी भी से का प्रयोग है, कभी भी प्रपोज का प्रयोग है, कभी भी सजेस्ट का प्रयोग है, कभी भी रिपोर्ट का प्रयोग है, है ना। इनके साथ अगर आपने ऑब्जेक्ट लिया, क्या लिया? ऑब्जेक्ट, तो फिर इसके पहले आपको क्या लेना होगा? टू लेना। टू प्लस ऑब्जेक्ट, यानी speak to someone, pray to someone, say to someone, propose to someone, suggest to someone, report to someone, है ना। अब अगर आपके मन में आए सर प्रे के साथ तो फॉर भी लगाते हैं, तो जिसके लिए हम प्रार्थना करते हैं वहां प्रे के साथ फॉर लगाते हैं। हम जिससे बात करते हैं, प्रार्थना करते हैं, वहां प्रे के साथ टू लगाते हैं। हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे वांश। इसीलिए देखिए यहाँ स्पीक के साथ क्या लगा है? टू लगा हुआ है। My son and my daughter are very fond of. देखिए फॉन्ड ऑफ यानी प्रीपोजिशन नहीं भरना है आपको, आपको इन चारों में से भरना है। तो अगर दो लोग हैं, मेरा बेटा और मेरी बेटी, तो एक दूसरे का शौक रखते हैं, एक दूसरे को पसंद करते हैं ना, तो एक दूसरे की मीनिंग दो लोगों के लिए क्या होती है? ईच अदर। क्या होती है? ईच अदर। अगर दो से अधिक लोग होते हैं तब क्या होता है? वन एनदर होता है। क्या होता है? वन एनदर। दो लोग हैं तो क्या लगता है? Each other. नेक्स्ट आपका थर्ड लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, the ministers are responsible. मैं जानता हूं आप क्या भरना चाहेंगे, आप तुरंत रिस्पॉन्सिबल के साथ फॉर भरना चाहेंगे, लेकिन ये होगा नहीं बच्चों। हमेशा याद रखिएगा, देखिए काम आएगा। कभी भी आप रिस्पॉन्सिबल का प्रयोग करें, कभी भी अकाउंटेबल का प्रयोग करें, कभी भी लायबल का प्रयोग करें, कभी भी ऐसा कोई भी रिस्पॉन्सिबल हो गया, अकाउंटेबल हो गया, लायबल हो गया, और चलिए वर्ड एक और है ध्यान में नहीं आ रहा मेरे, अगर इन शब्दों का प्रयोग करें आप, रिस्पॉन्सिबल, अकाउंटेबल, लायबल, तो इनके साथ आप ये देखें कि जिस कार्य के लिए आप रिस्पॉन्सिबल हैं उसके लिए क्या लगाएंगे आप? फॉर। लेकिन जिसके प्रति आप जिम्मेदार हैं, जिसके प्रति जिम्मेदार हैं, तो क्या लगाएंगे आप? टू लगाएंगे। ठीक है, तो responsible, accountable, liable for something and responsible, accountable, liable to someone. तो यहां देखिए जो मिनिस्टर्स हैं ना, ये रिस्पॉन्सिबल हैं, चीफ मिनिस्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ये चीफ मिनिस्टर के प्रति रिस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ आंसर फॉर नहीं होगा, यहाँ आंसर टू होगा। अच्छा लगा हुआ क्वेश्चन है आपका। TET super TET के लेवल पे सारी चीज जरूरी है, सारे बच्चे जरूर तैयार करेंगे। और ये क्वेश्चन आपका सेकंड लास्ट है आज का, ही डील्स डैश राइस। आपको पता है जब हम किसी व्यक्ति से डील की बात करते हैं तो व्यक्ति के साथ या किसी समस्या के साथ डील विद अ पर्सन होता है ना।
Deal with a person या डील विद अ प्रॉब्लम। लेकिन जब हम किसी व्यवसाय की बात करते हैं, डील के साथ हम किसी प्रोफेशन की बात करते हैं, तो डील के साथ इन का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ राइस क्या है, वो बेचता है ना, व्यापार की बात कर रहा है, यहाँ क्या हो जाएगा, इन हो जाएगा। और ये लास्ट क्वेश्चन आपका आज का है ये, it was my brother who went with dash, क्या लेंगे। अब अगर वेंट विद है बच्चों, पहली चीजें जान लें, यहाँ पे ये विद है, विद क्या है, प्रेपोजिशन। दूसरी चीज यहाँ वर्ब है, तो दोनों के बाद चाहे वर्ब हो चाहे प्रेपोजिशन हो, इनके बाद हमेशा कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है। कौन सा केस, हमेशा प्रेपोजिशन के बाद भी और वर्ब के बाद भी। इसका मतलब ये तो ऑब्जेक्टिव है नहीं और ये दोनों तो कतई नहीं है, यानी क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक है, ऑब्जेक्ट के रूप में आपका हो जाएगा। ये सेशन आपको निश्चित ही अच्छा लगा होगा, स्पेशली वो बच्चे जो TET के एग्जाम्स देने वाले हैं 28 तारीख को, और आगे जो बच्चे super TET की प्रिपरेशन करना चाह रहे हो या RO ARO का पेपर, पेपर है दिसंबर में, उसकी प्रिपरेशन करना चाह रहे हो, तो उन्हें निश्चित ही, निश्चित ही बच्चों ये जो VOCAB का सेक्शन आपने पढ़ा और ये sentence fillers वगैरह पढ़ा आपने, ये निश्चित ही आपके काम आएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, मैंने स्पीड थोड़ी सी ली क्योंकि आपका समय मुझे बचाना था, ज़्यादा समय आपका न लगे इसलिए। फिर भी 60 क्वेश्चंस एक सेशन में मैंने आपको दिए हैं, जरूर तैयार करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जिन बच्चों ने अब तक सब्सक्राइब ना किया हो वो बच्चे जरूर से जरूर क्या कर ले, सब्सक्राइब कर ले। चलिए थैंक यू। फिर अगले सेगमेंट इसी का मैं नेक्स्ट पार्ट भी कल परसों लेकर आऊंगा। जो भी बच्चे एग्जाम देने वाले हैं आगे जरूर तैयार कर लें। तो नेक्स्ट सेगमेंट में आपसे फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू। हमेशा खुश रहें बच्चों।